कभी कभी तो भूशिटी होते हैं, तो हम आज जो है औस्किलेटर पर चर्चा करेंगे, अपी औस्किलेटर औस्किलेटर की बारे मैं कुछ पॉइंक समझेंगे, पैने तो आप लिप लिदें की औस्किलेटर होता क्या, वाट डूइम पॉशिब आने दूदे, ज रुपन बुपनी दो पूस्तु लेखर एक एन अस्तु लेक्पनी IS जब डिस प्रिक्वंकी which generates the desired frequency. Oscillator is an electronic circuit which generates the desired frequency. Second point, Oscillator is also known as second point, Oscillator is also known as DC to AC converter. Oscillator is also known as DC to AC converter. Oscillator is also known as a electronic circuit which is a frequency frequency उत्पन्द करता है. Second point, इसे DC to AC converter कहा जाता है. इसे DC to AC converter कहा जाता है. Third point, जब किसी amplifier का gain, जब किसी amplifier का gain, infinite हो जाता है. Amplifier का gain, अनल्ट हो जाता है. अनल्ट मिल्ट इन्फिनाइट हो जाता है. तो वह oscillator बन जाता है. तो वह oscillator बन जाता है. जब कर एक जाता है. आप negative feedback पड़ेते, A F is equal to A upon 1 plus A beta. This is the formula of negative feedback. You remember what that? यह negative feedback जा है. लेकिन oscillator में कौन सा feedback यह उस किया जाता है? Positive feedback. Positive feedback जा फांसा होता है कि इसा, A F is equal to A upon 1 minus A beta. Positive feedback का यह फांसा होता है. गेन का. A F is equal to A upon 1 minus A beta. अगर इस इस question में A beta की value 1 whole dot, तो क्या हो जागा यह जागा यह फांसा होता है? Infinite. 1 बन एक बटा 0 मतलब infinite. Are you getting? तो अगर किसी amplifier का gain infinite हो जाता है? तो उसे हम लोग कहते हैं? Oscillator. Oscillator क्या करता है? कि DC signal से charge होता है और frequency क्या करता है? Generate करता है. आप लोगोंने basic electrical में charging, discharging और capacitor पढ़ा होता है? Yes, sir. बढ़ा है वहाँ पे, वहाँ पे battery लगाए जाती है, और battery से आपका capacitor पुरी तरह charge होता है, उसके battery हटा ली जाती है, और उसके बदल में conductor लगा होता है. तो capacitor के charging और discharging ही वह जाता है, उसमें oscillation हुद्पन हो जाता है, oscillation means frequency, frequency का मतलब AC signal, are we getting? Yes, sir. यह सब कुस्ट्रिकल इस तरह होता है, suppose that यह आपका capacitor है, यहाँ पर मैंने switch तरह के battery जोड दिया है, suppose that, यह मैंने battery जोड दिया और एक मैंने यहां पर लगा दिया है coil, मतलब Inductor, यहाँ पर capacitor और यह इंड़क्टर है, यह battery है, ज्या है, बोल्ट, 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 बोल् है, अभी यह switch जो है, हमारा open है, फसका कोल, यह जो battery है, कलपाशिटर से जुड़ी हुई है, ज्यान दिखेगा, इसमें कलपाशिटर और इंड़क्टर जोनों क्या है, पार्लल है, जब इंड़क्टर और कलपाशिटर पार्लल होती है, तो उन्हीं टैंक सर्किट कहा जाता है, जिए क्या कहा है? टैंक सर्किट, और इस टैंक सर्किट में oscillation उत्पन्न होगा, क्या उत्पन्न होगा? Oscillation frequency, जैसे, फस्ट अब अल, यह पार्पाशिटर इस battery, battery मतलब DC, इस battery मतलब DC से बहुए, पार्पाशिटर पूरी तरह से charge हो जाएगा, क्या हो जाएगा? प्रिक्वेंश को इसे कनेट करेंगे इंडक्टर के द्वारा अब क्या होगा यह पुरी तरह से चार्ज हो गया है इस इंडक्टर के माध्या सिबू दिशार्ट होने लगेगा ड्रिक्टर के मतलब अधर लगेशर्ड़ेंश को ओ सिबूस जूत को इसे जहर का डिशार्ट हो इस तरह इसमें ऊस्कीलेशों अदर्श करलेंश कीक का मंधे ऑ ड्रिक्वेंश के मिल्ड में द्याय तो मैंने क्नित शूर्स की आज deserved AC-converter इसमें यह पाज रखिएगा कि कैपसिटर और इंडक्टर दोनोग पारलल में होते हैं जो आप VCC लगाते हैं वे सीसी जो आप किसी ट्रांजिस्टर में या से संव्फील कि लगाते हैं लगा खोगा और उन इंडक्टर के तारा वो डिस्चार्ज होना लगए तो चार्जिंग काइख बासिटर के चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की वजह से टैक्स चरुकित में और स्क्रेशन उठपन्ड बोदाए एक लड़के ने पूछा इसनल ये बताईए कि टैक सर्कुट मतलब कौंसों सर्कुट में इंडक्तर और कार्मास्टर जैसा कि आपने बताया तो टैक सर्कुट में जो अस्किलेशन होगा क्या उसमें एनर्जी लास्ट नहीं होगा कि अपन्शेशन के लिए हम उसमें क्या जो कॉंज करते हैं क्यों आपने शनाट होता है हम को कैसा आप शनाट है यह सस्टेंट वाश्टेंट का मतलब जिसका इंप्लिटूट कॉंस्ट होता है लेखेः स्टैर्टे के बहुत ज्यादा था और और्फ कम वो गया सब्सक्राशन, इसको former down to düşpatient कही थो प्रिक्वेंसी चाहेः हम independently सब्सक्राशन तो जो इस टैंक सर्किर्ट में इस इंड़क्टर के द्वारा जो एनर्जी लाउस होगी उसकी सरी कुल करेगा टांजिस्टर क्या कौन करेगा टांजिस्टर जितने भी हम और पढ़ेगे उसमें ट्रांजिस्टर का यूज किया जाएगा कि जो एनर्जी लाउस टैंक सर्किट में हो रही तक मैं ट्रांजिट निदुटरम जेल भूता रहता है उसको अंसस्केंड और जो प्रकाइब होते हैं अंडर्टा और जिसका इंप्ट्रूट्ट समय के साथ चेल बढ़ता जाता हो यह बढ़ता है इसमें कहारा बढ़ता है